नमस्कार दोस्तों सौगत करते हैं आप सभी का आज के एक नएव वीडियो में और आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं दुनिया के तीन सबसे खतरनाक जुले के बारे में जो बेहत डराउनी और खतरनाग भी है लेकिन उससे पहले अगर आपने हमारे चैनल को सस्क्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सस्क्राइब कर नोटिफिकेशन बटन को जरूर दबाए ताकि आपको ऐसे वीडियो देखने को मिलते रहे है नमबर वन पेंडूलम राइट दोस्तों ये खतरनाग से दिखने वाली जूले आपको 120 किलिमूटर परती घंटे की रपतार से हवा में 150 फिट की उचाई पर ले जाकर वापस नीची ले आती है दोस्तों यहाँ राइट दिखने में जितना ज़्यदा रोमांचक होता है उससे कहें ज़्यदा डराणी और बहुत खतरनाग भी होता है क्यूंकि दोस्तों इसमें बैठने वाली लोगों की हालत बहुत ज़्यदा खराब हो जाती है और ऐसा तब सबसे ज़्यदा होता है जब पेंडुलों में 150 फिट की उचाय में जाने के बाद अचानाक नीचे की तिरफ बहुत तेगी से गिरेने लगती है और ये पल उसमें बैठे लोगों के लिए बेहते डराणी और खतरनाग भी होती है दोस्तों जब बात दुनिया के सबसे खतरनाग जोले की चर रही हो तो इसमें रोलर कॉस्टर की जिकर ना हो ऐसा कभी हो नहीं सकता बेंसी रोलर कॉस्टर दुनिया के सबसे खतरनाग रोलर कॉस्टर में से एक है इस पर बैठे इंसान इस रोलर कॉस्टर की लंबाई इतनी ज़्यादा होती है कि नहीं रोकने के लिए कापी समय भी लग जाता है दोस्तो इस रोलर कॉस्टर की लंबाई 1257 मीटर और इसको उचाई 157 फीट होती है और दोस्तो इसमें ऐसे भी मोड मावजूद हैं जो हर पल आपको मौद का हैसास कराते रहते हैं दोस्तो इस राइड को इस धर्ती पर मावजद दुनिया का सबसे खतरलाग राइड माना जाता है जिसे जुनने के सोचने मातर से ही आपकी रूख अब जाएगी इस राइड की सरचना दोस्तो बिल्कुल गुल हेल की तरहा है और ये गुल हेल की सिध्धान पर काम भी करता है इसमें राइडर को बिठा कर बहुत तेजी के साथ हवा में फेका जाता है इस राइड में बैठने वाले लोगों का सिप्टी का बहुत ज़दा ख्याल भी रखा जाता है अगर इनकी सिप्टी में थोड़ा सा भी चुप हुआ तो उसकी जान भी चले जा सकते है दोस्तों इस राइड के खतरनाक होने का अंदाजा आप इस बास से लगा सकते हैं कि इसमें राइड करते समय आधे से ज्यादा लोग बहुत हो जाते हैं और दोस्तों इस जुले में एक बार जुनने के बाद को भी इंसान दुबारा जुनने का हिम्मत नहीं कर पाता और इसी तरीके से वुडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सस्क्राइब जरू करें